तो पिछले दोनों सेशन में हमने दो स्टेटमेंट को समझा, अब समझते हैं तीसरे स्टेटमेंट को जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन रह जाती है। Some A are not B statement अपने आप में ये कह रहा है कि ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं होगा। स्टेटमेंट बाकी के हिस्से के बारे में नहीं बोल रहा, मतलब हमारे पास इतना इंफॉर्मेशन है कि ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं जाएगा, ये तय है, बट बी के हिस्से के बारे में नहीं पता है और ए के रिमेनिंग हिस्से बारे में नहीं पता है। सो, इसका रेगुलर डायग्राम इस प्रकार से बनेगा। सम ए बोला है ना, तो पहले तो ए ड्रॉ करो, ए का थोड़ा हिस्सा मतलब सर्कल लेके बनाओ, ठीक है, ये सर्कल लेके बनाया और ये बी के साथ रिलेशन नहीं रख रहा, यानी उसके साथ लाइन, स्ट्रेट लाइन बनाओ और क्रॉस मार्क करो, यानी ए का ये वाला हिस्सा बी में नहीं है, ठीक है। इस प्रकार से ही आपको रेगुलर डायग्राम बनाना है, यानी आपको ये पता है कि ए का इतना हिस्सा बी में नहीं जाएगा, बाकी का हिस्सा अगर ए का है तो वो बी में जा भी सकता है, नहीं भी जा सकता, क्योंकि हमारे पास उसकी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था, शुरुआत से बता रहा हूँ, जिन दो कंटेंट या जिन दो रीजन के बीच में डायरेक्ट रिलेशन आपको नहीं मिलता है उसको आपको डाउट मार्क करना है, मतलब फॉलो तो नहीं करना बट गलत भी नहीं करना है, क्योंकि आपको उसके बारे में पता नहीं है। यहाँ स्टेटमेंट खुद ब खुद इतना ही कह रहा है कि ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं जाएगा, बाकी के हिस्से का क्या होगा वो हमें आइडिया नहीं है। क्लियर है बात? चलिए कंक्लूजन देखते हैं। सबसे पहला conclusion, all A are B. क्या ऑल ए आर बी मुमकिन है? जब स्टेटमेंट खुद ही कह रहा है कि ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं जाएगा तो पूरा का पूरा ए बी नहीं हो सकता, यानी ये गलत है। डाउट भी नहीं रहेगा, गलत है, क्योंकि ए का कुछ हिस्सा तो बी में जाएगा ही नहीं, और ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं जाएगा तो अल्टीमेटली पूरा का पूरा ए बी के अंदर नहीं जाएगा। परंतु उसके विपरीत अगर इसका उल्टा कंक्लूजन पूछा जाए, ऑल बी आर ए, तो ये कंक्लूजन डाउट में जाएगा, फॉल्स नहीं होगा। काफी लोगों को ये लगता है कि मतलब सर नहीं जाएगा, बट ये चीज समझ लो, ए के कुछ हिस्सा बी से रिलेशन नहीं रख रहा, बाकी के हिस्से के बारे में आपको जजमेंट दिया ही नहीं है, बताया गया ही नहीं है। यानी अगर हम पॉसिबिलिटी डायग्राम देखेंगे तो पॉसिबिलिटी डायग्राम में ऐसा मुमकिन हो सकता है कि ये ए है, ये ए का कुछ हिस्सा है जो बी के साथ रिलेशन नहीं रख रहा, और ये स्टेटमेंट भी वेरीफाई हो रहा है। समझ में आई बात?
आपको स्टेटमेंट को जस्टिफाई करना है, रेगुलर डायग्राम ड्रॉ करना है, उसे जज करना है, पॉसिबिलिटी डायग्राम को ध्यान में रखना है। ऐसा नहीं कि पॉसिबिलिटी डायग्राम को ही कंसिडर करो, क्योंकि पॉसिबिलिटी डायग्राम अगर मैं ड्रॉ करूँ तो मैं अल्टीमेटली इनडायरेक्टली क्या बना रहा हूँ कि पूरा का पूरा बी भी ए के अंदर है, मतलब ऑल बी आर ए भी साथ में बना रहा हूँ, जो स्टेटमेंट ने बोला नहीं है। और अगर स्टेटमेंट ने बोला नहीं है तो उसके बारे में मुझे पता नहीं है, और मुझे पता नहीं है वो कंक्लूजन डाउट में रहेगा, ना ही फॉलो होगा ना ही अनफॉलो होगा। हम रखेंगे उसको डाउट में। डाउट में इसलिए रखते हैं ताकि आइदर और केस आए तो हम उसको फॉलो करवा सकें। समझ में आई बात? ओके, अब अगर मैं कंक्लूजन पूछूं सम ए आर बी, अब एक चीज समझो, some A are not B statement ने बोला है, तो स्टेटमेंट ने क्या बोला है कि ए के कुछ सदस्य बी में नहीं है। स्टेटमेंट ने सदस्य बी में है कि नहीं उसके बारे में कुछ नहीं बोला है। स्टेटमेंट ने इतना बोला है कि ए के कुछ सदस्य बी में नहीं है। अब हो भी सकता है कि ए के कुछ सदस्य बी में चले जाए, या हो भी सकता है कि ए के कुछ सदस्य बी में ना जाए। हमें इसके बारे में सर्टेन यानी कंफर्म इंफॉर्मेशन नहीं होने की वजह से ये डाउट में रहेगा। डाउट को हालांकि हम फॉलो नहीं करते, मतलब आंसर तो हम अनफॉलो ही मार्क करेंगे, परंतु आपको ये ज्ञान होना चाहिए कि ये डाउट में जा रहा है या कंप्लीटली फॉल्स है, डेफिनेटली फॉल्स है, डेफिनेटली ट्रू है, या फिर डाउट में। समझ में आई बात? सर ये कैसे होगा? तो देखो ये पॉसिबिलिटी डायग्राम में आपको दिख रहा है कि ए का ये वाला हिस्सा बी बन रहा है, बी का ये वाला हिस्सा ए बन रहा है, मतलब some A are B true हो रहा है। अगर आपको ऐसे नहीं देखना कि देखो ये ए है, ये ए का कुछ हिस्सा है और ये बी है, जो ए का कुछ हिस्से के साथ रिलेशन नहीं रख रहा। समझ में आई बात? और यहाँ पे ए का कुछ हिस्सा कॉमन भी हो रहा है। Ultimately some A R B यहाँ पे देखेंगे तो करेक्ट है, यहाँ पे देखेंगे तो करेक्ट है, बट यहाँ पे देख रहे हैं तो गलत है। सो, हमें जजमेंट नहीं मिल पा रहा, हमें सिर्फ इतना पता है कि कुछ ए बी नहीं है, बाकी के है नहीं है हमें आइडिया नहीं है। समझ में आ रही बात? अगर मैं इसका उल्टा पूछूं कि some B are A, again conclusion doubt में ही रहेगा क्योंकि हमारे पास वो इंफॉर्मेशन नहीं है। बट अगर मैं पूछता हूं some B are not A, क्या कुछ बी ए नहीं है? तो देखो स्टेटमेंट ने खुद बोला है कि ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं है। स्टेटमेंट ने ये तो नहीं बोला कि बी का कुछ हिस्सा ए में नहीं है। So some B are not A अगर इस वाले डायग्राम में देखें तो करेक्ट हो रहा है, बट इस वाले डायग्राम में देखें तो बी का पूरा का पूरा हिस्सा तो ए बन रहा है। सो अल्टीमेटली इसके बारे में भी हमें आइडिया नहीं है, तो हम इसको भी डाउट में ही रखेंगे। समझ रहे हो? Some A are not B में आपको जो रीजन का डायरेक्ट रिलेशन नहीं पता उसका आपको डाउट ही रखना है। देखो वाइस वर्सेस स्टेटमेंट को आपको ट्रू नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे लॉजिक अच्छे से समझना है। स्टेटमेंट क्लियर हो गया, आपका काम पूरा क्लियर हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं रहेगा। ठीक है, फिर अगर मैं बोलूं कि नो ए आर बी, तो अगेन यहाँ पे भी हमें डाउट में ही रहना पड़ेगा, क्योंकि अगर ए और बी इस प्रकार से होंगे तो तो नो ए आर बी सही हो जाएगा, बट अगर इस प्रकार से या फिर इस प्रकार से हुए तो आपका ये सही नहीं होगा, यानी ये डाउट में रहेगा। समझ रहे हो? ओके, अगर मैं पूछूं no B R A, again ये कंक्लूजन भी डाउट में ही रहेगा, क्योंकि हमें ए और बी के बारे में सही से नहीं पता। समझ रहे हो? सो अल्टीमेटली अगर आपने देखे होंगे कंक्लूजन तो आपको ये तो पता लग गया कि एक कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हो रहा है कि जिसका कुछ हिस्सा बी में नहीं है वो पूरा का पूरा बी के अंदर नहीं जा सकता, यानी all A R B always false रहेगा। ऑल बी आर ए के लिए डाउट में रहेगा, क्योंकि स्टेटमेंट ने ये बोला है कि ए का कुछ हिस्सा बी में नहीं जा रहा, बी के लिए तो कोई रेस्ट्रिक्शन ही नहीं है, बी पूरा का पूरा ए के अंदर हो सकता है इस प्रकार से, या फिर आधा ए के अंदर हो सकता है, या फिर भिन्न भी हो सकता है, हम उसके लिए डाउट में रहेंगे। सम ए आर बी भी डाउट में रहेगा, सम बी आर ए भी डाउट में रहेगा, some B are not A भी डाउट में रहेगा, some A are not B भी डाउट में रहेगा, नो ए आर बी भी डाउट में रहेगा, नो बी आर ए भी डाउट में रहेगा। यानी सही कंक्लूजन कोई नहीं निकल रहा, केवल कंक्लूजन डाउट में जा रहे हैं और एक कंक्लूजन डेफिनेटली फॉल्स हो रहा है। ठीक है, चलिए एक छोटा सा एग्जांपल देते हैं, आपको ज्यादा ब्रॉडर वे में समझना होगा। अगर मैं स्टेटमेंट लिखता हूं, स्टेटमेंट है ये some a are not b, फिर लिखता हूं some B are not C. तो डायग्राम कैसे बनेगा, ये ए है, ए का कुछ हिस्सा है वो बी नहीं है, अगेन ये बी है, बी का कुछ हिस्सा है और वो सी नहीं है। समझ रहे हो? अब आपको कंक्लूजन जज करना है, तो देखो कंक्लूजन में आप देख लो ए और सी दोनों ही डायरेक्ट एंटिटी सेपरेट है, उनके बीच में डायरेक्ट रिलेशन भी नहीं है, इनडायरेक्ट रिलेशन भी नहीं है। समझ रहे हो? डायरेक्ट रिलेशन भी नहीं है, इनडायरेक्ट रिलेशन भी नहीं है, तो ए और सी की कोई भी कंक्लूजन होगी वो डाउट में ही जाएगी, चाहे वो ऑल ए आर सी के बारे में पूछ रहा हो या फिर ऑल सी आर ए के बारे में पूछ रहा हो, कंक्लूजन डाउट में, चाहे वो सम ए आर सी के बारे में पूछ रहा हो या फिर सम सी आर ए के बारे में पूछ रहा हो, वो डाउट में ही रहेगा। चाहे वो some a are not C के बारे में पूछ रहा हो या some C are not A के बारे में पूछ रहा हो, अगेन वो डाउट में रहेगा। चाहे वो नो ए आर सी बोल रहा हो या नो सी आर ए बोल रहा हो, वो अगेन डाउट में रहेगा। ए और सी के सारे कंक्लूजन डाउट में रहेंगे। और ए और बी की प्रॉपर्टी जैसा कि यहाँ पे हमने डिस्कस किया वैसे रहेगी, और बी और सी में भी वैसे ही रिलेशन रहेगा। जैसे कि अगर मैं पूछता हूँ all A B R C, तो देखो स्टेटमेंट खुद कह रहा है कि बी का कुछ हिस्सा सी में नहीं जाएगा, तो पूरा का पूरा बी तो सी में नहीं जा सकता, क्योंकि बी का कुछ हिस्सा तो स्टेटमेंट के लिए बाहर ही रहना पड़ेगा, यानी ये फॉल्स होगा। बट इसका उल्टा पूछा जाए ऑल सी आर बी, तो वो डाउट में ही रहेगा, क्योंकि सी के लिए कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, सी पूरा का पूरा बी के अंदर एडजस्ट होके बैठ सकता है, तो यानी वो डाउट में रहेगा। ठीक है, दूसरा अगर मैं पूछूं कि सम बी आर सी, तो देखो बी और सी के बारे में हमें इतना पता है कि बी का कुछ हिस्सा सी नहीं बनेगा, बी का बाकी का हिस्सा सी से रिलेशन रख सकता है या नहीं भी रख सकता, तो हमें डाउट है, हमें पता नहीं है। सेम अगर सी के लिए मैं बी बोलूँ कि सम सी आर बी, तो अगेन सी के लिए तो कोई पाबंदी ही नहीं है, तो सी तो बी के साथ रिलेशन बना सकता है या नहीं भी बनाया, तो हमें डाउट में ही रहना पड़ेगा। अगर मैं कंक्लूजन पूछूं some c are not b, तो देखो हमें इतना पता है कि बी का कुछ हिस्सा सी में नहीं जाएगा, सी के हिस्से के बारे में हमें कोई आइडिया ही नहीं है, वो बी में जा भी सकता है नहीं भी जा सकता है, तो हम उसके लिए भी डाउटफुल ही रहेंगे। और अगर नो का रिलेशन है तो भी some no B are C, तो वो भी डाउट में ही रहेगा, क्योंकि बी और सी अगर इस तरह से सेपरेट होंगे तो वो साइड पे ही हो जाएंगे, मतलब no B R C true होगा, बट अगर सी कुछ ओवरलैप करता है या फिर उसके अंदर होता है तो वो गलत हो जाएगा, तो इसलिए हम इसको डाउट में रखेंगे। और इसका विपरीत नो सी आर बी भी डाउट में ही रहेगा। समझ में आई बात? ए और सी के सारे कंक्लूजन डाउट में जाएंगे, बी और सी के या फिर ए और सी के एक ही कंक्लूजन फॉल्स होगा कंप्लीटली, वो कौन सा होगा कि ऑल बी आर सी या फिर ऑल ए आर बी। अगर मैं बोलूँ ऑल ए आर बी तो वो भी कंप्लीटली फॉल्स होगा, बाकी सारे कंक्लूजन डाउट में ही रहेंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये स्टेटमेंट क्लियर हो चुका होगा। बढ़ते हैं अगले स्टेटमेंट की ओर।